तो आज मैं चला रहा हूं देख सकतो जैसे रॉयल इंफिल्ड क्लासिक 350 सिग्नल्स है और जिसे मैं चला रहा हूं बहुत चारे कमेंट आ रहा था इसका राइड रिव्यू बनाने तो फाइनली लेकर आया है आज हाले कि पिछले बार जब इसका पूरा फुल रिव्यू दिय था बट उस वह लब अगर आप लोगो देखना चाहते हैं देख लेना फुली थोड़ी से डिग्रेट होगी काज उस ते मेरे पास गुपरों नहीं था अब चली चलाते हैं यह से अभी तो फिलाल है खंडोली पर जैसा पीसर वीडियो देखा होगा तो समझ में आ गया और पहले जितना वीडियो हम लोग रिकॉर्ड करके रख्या है सब पहले वह अप्लूट करते जा रहे हैं उसके बाद यह वाला आते जाएगा तक चलिए बताते हैं इसके बारे में 350cc इंजन है इसकी और बात थी इसकी जो मेरे ने ब्याशिक्स की वाइब्रेशन तो अभ सब्सक्राइब कर रहा है इसके आगए है तो एटी पर वाइब्रेट करना चालो हो जाता है मतलब स्टार्टिंग है वैसा अगर आप टाइट पकड़के चलाओगे तो कोई दिक्कत नहीं आराम से चलेगी और इस पर ग्लोब का एक्जॉस्ट लगा हुए है इसलिसका साउ और बहुत कोई कमेंट करते हैं कि ब्लोब कुछ लगाने के बाद कुछ प्रॉब्लम आता है कि नहीं तो अभी दग तो फिलाल कुछ नहीं आया है सब्स्राइब कर लीजिए हमें अगर इन फ्यूचर कुछ आता है तो आप लोगो ज़रूर बताएंगे और अगर आप हीट लग रही है चलाने में हलका सा वाइब्रेशन है और कुछ नहीं है और पुरी लाइट है बाइक गेर शिफ्टिंग में काफी सही है ब्रेकिंग अनॉल भी काफी अच्छे हैं इसके ब्रेक में लगा तो सदेन रिस्पॉंस आता है पुरूंत मतलब इंस्टेंट रिस् अच्छे चलते हैं अभी तो खंडोली में फिलाल यहां आयते हैं जैसे कि आज संडे लोगाने में थोड़ा दिक्कत में बतलब कि थोड़ा से लेट हो रहोगा दिले संडे से डारिक मंडे कर नहीं आएगा थोड़ा आगे ही आएगा बाइक तो काफी सही है गाइस यह वाली सिगनल है इसके डिलिवरी वीडियो में हमने बनाया है और इसका एक्जौस चेंज वीडियो बनाया है दो उसमें आप लोग उने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया वन मिलियन क्रॉस हो गया है थाइंक टू यॉल जर्ग्स वगेरे में भी वैसे कुछ फील नहीं आता है नॉर्मल लगता है जैसे हर गाली पर लगेगा आपको अब भागाने में काफी सही लग रही है तो अब लोग टाइट से पुरे हैंडल पकड़ते हों तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं होने जारा आप लोग को वाइबरेशन फील नहीं होगा बस्त चलाओ एक दम आप लोग और पुलेट के फील ही अलग है तो इलिन फील्ड की जितनी भी बाइक है सब का फील ही अलग है सब पर थम भी अलग है और साइलिंसर एक्जॉस्ट चेंज कर लो आप लो तो और खतरनाक आपको इस पर टचप मिलेगा जब चलाने टाइम इसकी जो फील आती है रॉयल इंट फील्ड की ऐसी कोई वाइक में आती है अगर आप लोग भी मेरे बात से सहमत हो तो कमेंट सेक्श सब्सक्राइब की तो सीट काफी कमफर्टेवल है नॉर्मल अराम से आप लोग बैठो के कोई आपकी दिक्कत नहीं होगी बम पे और जर्क सभी आगए आगे जर्क पर देखते हैं तो जर्क पर उतना फील नहीं होगा आपको बॉड़ी पे बस आपका हाथ पर लगे है कॉ सब्सक्राइब को बहुत को पसंद है बहुत को इसे मिलेटरी कलर भी बोलते हैं और हलका सा सैंड कलर पर है यह साब को दिख रहा होगा काफी घुसूरत लगती है यह वाली कि अभी तक बाइक में कोई दिक्कत नहीं आया है उस ट्राइब से जो एक्जास्ट वाली दिक्कत आप लोग बोलते हो इसका चलाने पर फील यह लग है इसलिए लॉंग टूरिंग के लिए पर्फेक्ट बोला जाता है रोयल इंफिल्ड को बहुत अच्छा फील आता है कि अब घर के और निकलते हैं लोग और चुटा बुटा राइड पर पसंद आया होगा पर्फार्मेंस तो बहुत ही अच्छी रोयल इंफिल्ड की जितनी तारीफ करो उतनी कम है आप लोग को अगर रोयल इंफिल्ड में कुछ दीक्त होती है तो कमेंट करके बताओ या क्य दीकत आप लोगों को फेस हुआ हाला कि मेरे को बस इसके एकी दिकत फेस हुआ था जिस पर मैंने वीडियो भी बनाया था वह ता इसका टूट गया था फुट्रेक मतलब इसका जो ब्रेक है वह थोड़ा सा एल में है और जब उसे दबाया मैंने तो वह नीचे ग्राउंड पर लगा लगते के साथ पीछे बैक आ गया तो वह एक थोड़ा सा गहरा फटका लागा था और कुछ इस पर कोई दिकत नहीं हुआ था इसकी मतलब बस ब्रेक से कंप्लेन है ब्रेक की जो डिजाइन है उससे हाला कि ब्रेक रिस्पॉंस इसा काफी अच्छा है ब्रेक का ड गया है तो बस यही एक दिक्कत आती है इस पर अगर आप लोग वैसे ऑफ रोटिंग पर चलाते हो तो और बात रहा है रोयल इंफिल्ड से ऑफ रोट करने का तो जेनरली रोयल इंफिल्ड के वाइक सी लिए जाती है आप लोगे लगे लंबे लंबे टूर पर कॉज यह ब में दिक्कत होगा ऐसे अब लॉंग टूरिंग के लिए हाइवेस के लिए पूरी कंफोर्टेबल वाइक है तुरी स्मूज चलती है अब चली वीडियो एंड करते हैं और सो पसंद आया होगा लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें एंड थैंक्यू फर वाचिंग